अगर आप भी आईपीओ से कमाई करना चाहते हो तो यहाँ पर आपके लिए काफ़ी अच्छी खबर आ चुकी है। बाजार में एक और नया आईपीओ आ चुका है जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। आईपीओ से तगड़ी कमाई हो रही है। पिछले कुछ आईपीओ ने काफ़ी अच्छा रिटर्न भी दिया है। यहाँ पर आप देख ही सकते हो कि पिछले जितने भी आईपीओ आए उन सबने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है। यहाँ पर सात फीसदी से लेकर सौ फीसदी तक का यहाँ पर लिस्टिंग गेन देखने को मिला है, यानी कि लोगों का पैसा यहाँ पर डबल हो चुका है। ऐसे में यहाँ पर कुछ आईपीओ आ चुकी है जिसके बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Siyaram Recycling IPO के बारे में पूरी जानकारी। अगर आप भी इस कंपनी में निवेश करने वाले हो, इस आईपीओ में निवेश करना चाहते हो तो इस वीडियो में हम पूरी जानकारी जानने वाले आईपीओ के बारे में, कंपनी के बारे में जानेंगे, कंपनी कौन सा बिजनेस करती है और अगर आप इसमें निवेश करते हो तो आपको कितना फ़ायदा हो सकता है, यानी कि आपको कितना जो है लिस्टिंग गेन मिलेगा, Grey Market Premium कहां पर पहुंच चुका है, इसके बारे में पूरी जानकारी जानने वाले हैं। सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं कंपनी के यानी कि आईपीओ के इम्पोर्टेंट डेट्स के बारे में। यहाँ पर अगर हम इम्पोर्टेंट डेट्स की बात करें तो 14 दिसंबर 2023 से आईपीओ जो है वो ओपन हो जाएगा, यानी कि अगर आप इसमें निवेश करना चाहते हो तो चौदह दिसंबर 2023 से निवेश कर सकते हो। उसके बाद 18 दिसंबर को आईपीओ क्लोज हो जाएगा। उसके बाद 19 दिसंबर 2023 को बेसिक ऑफ अलॉटमेंट है, यानी कि अगले ही दिन जो है वो अलॉटमेंट आ जाएगा और उसके अगले दिन जो है वो इनिशियली पैसे रिफंड हो जाएंगे और साथ ही में डीमैट अकाउंट में भी आ जाएगी। और उसके अगले दिन 21 दिसंबर को इनिशियली लिस्टिंग हो जाएगी, यानी कि आईपीओ लिस्ट भी हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है वो बहुत ही तेज़ी से आईपीओ आने वाला है, तो इसमें आप निवेश करके अच्छी कमाई कर सकते हो। वही अगर बात करें कंपनी के बारे में तो यहाँ पर कंपनी की वेबसाइट है। कंपनी का नाम Siyaram Recycling Industry लिमिटेड है। अगर कंपनी की बात करें तो यहाँ पर कंपनी अलग-अलग प्रोडक्ट देती है। 2007 से कंपनी अपने बिजनेस में है, यानी कि लगभग 35 साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर कंपनी के पास है। मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जो प्लम्बिंग के जो पार्ट्स होते हैं, प्लम्बिंग के पार्ट्स होते हैं, brass फिटिंग, कॉपर अलॉय और brass एक्सट्रैक्शन जो मैन्युफैक्चरिंग करती है, उन सारे कंपोनेंट को यहाँ पर बनाती है। यहाँ पर आप देख ही सकते हो अलग-अलग कंपोनेंट है, उसका मैन्युफैक्चरिंग का काम है कंपनी का। तो यहाँ पर कंपनी जो है वो brass, प्लम्बिंग, सैनिटरी जैसे कई अलग-अलग प्रोडक्ट जो है वो कंपनी यहाँ पर बनाती है। कंपनी के बारे में और जानकारी हम यहाँ पर वेबसाइट से जान सकते हो। कंपनी के मैन्युफैक्चरिंग यूनिट भी है। तो यहाँ पर किसी भी कंपनी में निवेश करने से पहले उसके फंडामेंटल को जानना बहुत ही ज़रूरी है। ऐसे में हम जान लेते हैं कि Siyaram Recycling IPO का जो कंपनी का फंडामेंटल है वो किस तरीके से है। यहाँ पर अगर कंपनी के फंडामेंटल की बात करें तो यहाँ पर Siyaram Recycling कंपनी के फंडामेंटल है। इकतीस मार्च 2021 को कंपनी के फंडामेंटल यानी कि कंपनी का प्रॉफिट एक करोड़ बयालीस लाख के करीब था, जिसके बाद 31 मार्च 2022 को कंपनी का प्रॉफिट तीन तीन करोड़ बाईस लाख के करीब पहुंच गया। और इसमें अब तो यहाँ पर और भी बड़ी तेज़ी देखने को मिली है। 31 मार्च 2023 को कंपनी का प्रॉफिट तीन करोड़ बाईस लाख से सीधा सात करोड़ पैंसठ लाख के और पहुंच चुका है। ज़बरदस्त तेज़ी यहाँ पर देखने को मिली है। लेकिन यहाँ पर एक बड़ी बात यह भी है कि 28 करोड़ का जो यहाँ पर जो बोरोइंग था, उधारी थी, वो अब सड़सठ करोड़ तक पहुंच चुकी है, जो कि काफ़ी बुरी बात भी है क्योंकि कंपनी के ऊपर उधारी भी बढ़ी है। हालांकि कंपनी का प्रॉफिट जो है उसमें काफ़ी अच्छी तेज़ी यहाँ पर देखने को मिली है, लेकिन अगर फंडामेंटल की बात करें तो यहाँ पर उधारी में भी जो है वो बढ़ोतरी देखने को मिली है। हालांकि कंपनी अपने बिजनेस में काफ़ी बेहतरीन बिजनेस में है। आने वाले समय में भी कंपनी का प्रॉफिट अच्छा आता है तो आने वाले समय में इसमें अच्छा खासा निवेश किया जा सकता है। वही अगर बात करें Grey Market Premium के बारे में तो यहाँ पर कोई भी Grey Market Premium अभी तक अपडेट देखने को नहीं मिली है, लेकिन जल्दी इसमें अपडेट यहाँ पर देखने को मिलेगा। अभी छियालीस रुपये का जो है वो रेट है। जब भी यहाँ पर अपडेट होता है तो यहाँ पर जो है वो दिखना शुरू हो जाएगा। उसके लिए आप हमारे व्हाट्सएप चैनल से जुड़ सकते हो, वहाँ पर रोज़ाना Grey Market Premium के अपडेट जो है वो बताए जाते हैं, तो उसके लिए आप हमारे व्हाट्सएप चैनल से जुड़ जाए। और इस वेबसाइट की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस वेबसाइट पर जो है वो हमेशा जो live IPO grey market premium है वो भी अपडेट होते रहते हैं, तो उसकी भी जानकारी आपको तुरंत ही मिल जाएगी।